नमस्ते to everyone, welcome to healing flame tarot. और आज इस वीडियो में हम जानेंगे tarot cards क्या होते हैं, इनकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है। तो आज मेरे हाथ में जो टैरो है वो है राइडर वेट टैरो डेक, जो कि एक बहुत बेसिक डेक है। हर टैरो डेक में, Rider Waite based tarot deck में 78 कार्ड्स होते हैं, जिसमें से 22 मेजर आर्कानाज होते हैं, रेस्ट माइनर आर्कानाज होते हैं। ये तो हम सभी जानते हैं। जो मेजर आर्काना या माइनर आर्काना की हम बात करते हैं तो जैसे नाम से ही पता चलता है, arcana is a Latin word जिसका हिंदी मतलब होता है रहस्यमय कार्ड। तो ये सारे ही कार्ड्स बहुत रहस्यमय होते हैं। इन्हें कबाला से लिया गया है। Kabbalah is a Egypt occult, जिसमें हर तरह के ऑकल्ट का नॉलेज है। उसमें हमारा इंडियन तंत्रा भी आता है, एस्ट्रोलॉजी भी आता है, रोमन गॉड एंड गॉडेसेस भी आते हैं, कार्टोस गॉड एंड गॉडेसेस भी आते हैं, आर्कएंजल्स भी आते हैं, बहुत सारे एनिमल स्पिरिट, शामन स्पिरिट, हर तरह का स्पिरिट के बारे में उसमें नॉलेज प्रोवाइड है। अगर हम बात करें tarot cards की, तो जैसे हम देख सकते हैं अभी मेरे पास है एक मेजर आर्काना। मेजर आर्काना हमें बेसिकली बताते हैं हमारे लाइफ चक्र के बारे में। जैसे एक बच्चा पैदा होता है, उसका एक यौन अवस्था में आता है, वृद्ध अवस्था में आता है और फिर डेथ के बाद आफ्टर डेथ लाइफ उसकी स्टार्ट हो जाती है। उन सभी चीज़ों के बारे में हमारे जो कार्मिक पैटर्न्स हैं हमें मेजर आर्कानास बताते हैं। और जो माइनर आर्काना होते हैं वो बेसिकली फोर एलिमेंट्स पर डिपेंड होते हैं, या हम कह सकते हैं कि वो हमारे लाइफ के फोर एलिमेंट्स को बताते हैं, जिसमें हमारा earth element, fire element, water element और एयर एलिमेंट इंक्लूड होता है। क्योंकि हमारी बॉडी पांच तत्वों से बनी है और हम अपनी लाइफ में जो कुछ भी करते हैं वो इन पांच तत्वों के इर्द गिर्द ही होता है और हमारी लाइफ में चलने वाली हर एक स्थिति इन तत्वों पर ही डिपेंड होती है। और हम माइनर आर्काना के थ्रू ये जान सकते हैं कि हम अपनी लाइफ में जिस भी पोजीशन पर हैं वहाँ पर क्यों हैं, हमें क्या बदलाव की ज़रूरत है, क्या उतार चढ़ाव आ रहे हैं, क्यों आ रहे हैं और हम इन्हें कैसे डील कर सकते हैं। तो I hope it helps. Thank you.